नमस्कार and welcome to Study Glows my dear friends. मैं हूँ Prashant Mavani. दोस्तों, आज का ये जो वीडियो है कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी करने वाले सारे स्टूडेंट्स, उनके पेरेंट्स और कोचिंग इंस्टीट्यूशंस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट विषय है, Public Examinations Bill. देखिए, जो गेम हम खेलते हैं या फिर खेलना चाहते हैं उसके रूल्स हमें पता होने ही चाहिए, इसको हम लाइटली नहीं ले सकते। एंड I am sure आपको पता है कि अलग-अलग राज्यों के अंदर अलग-अलग समय में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशंस होती हैं तो उनका पेपर लीक हो जाता है। तो आज का जो हमारा ये टॉपिक है ना, ये Public Examinations Bill, एक नया कानून जो सरकार लेकर आना चाहती है, ये बेसिकली एग्जामिनेशंस में चीटिंग को खत्म करने के लिए, हमेशा हमेशा के लिए खत्म करने के लिए एक नया लॉ जो है वो सरकार तैयार कर रही है, राइट। तो सबसे पहले तो हम स्टार्ट करेंगे ये जो नया बिल है इसकी डिटेल से। इसका नाम है the Public Examinations Prevention of Unfair Means Bill 2024। इसको फिफ्थ फरवरी 2024 को Lok Sabha में इंट्रोड्यूस किया गया और इसका मेन जो लक्ष्य है वो वैसे तो मैंने आपको बता दिया है, जो unfair means है यानी कि जो चीटिंग्स है, इन सारी चीजों को बंद करना, प्रिवेंट करना, और इसी के साथ साथ एग्जामिनेशन जो है उसमें और ज्यादा पारदर्शिता यानी कि transparency आए, और ज्यादा फेयरनेस और ज्यादा credibility बढ़े। जैसे UPSC की एक credibility है, राइट। UPSC के बारे में लोग कहते हैं कि सीना ठोक कर कहते हैं कि भाई UPSC में चीटिंग नहीं होती है, लेकिन स्टेट लेवल की कुछ ऐसी एग्जाम्स होती हैं, तलाटी की एग्जाम हो गई या फिर दूसरी ऐसी एग्जाम्स है, तो उस पर उतना ज्यादा भरोसा जो है वो लोगों का नहीं है। उसके पीछे रीजन क्या है? जो पेपर लीक होते हैं ना, ये सारी चीजें। तो यहां पर ऐसा नहीं है कि सिर्फ चीटिंग को रोकना है, चीटिंग के साथ साथ ग्रेटर transparency, पारदर्शिता आए, फेयरनेस आए और जो इंस्टीट्यूशन है, जो पर्टिकुलर एग्जामिनेशन है उसकी भी credibility जो है वो इंप्रूव हो। सो सी, एक बड़ा विजन लेकर सरकार जो है वो यहां पर चल रही है। अब unfair means जो है उनको देख लेते हैं, उनको समझ लेते हैं। Unfair means बेसिकली हम जिसको कहते हैं चीटिंग करना, राइट। तो इसमें स्पेसिफिकली बताया गया है कि सेक्शन 3 जो है इस बिल का, उसमें 15 ऐसी चीजें हैं जिसको अनफेयर की कैटेगरी में रखा गया है, चाहे मॉनेटरी गेन के लिए या फिर कोई दूसरे ऐसे गेन के लिए अगर इस प्रकार की चीजें कंडक्ट की जाती हैं तो उसको अनफेयर माना जाएगा। हम कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजों को देख लेते हैं, राइट। नंबर 1 जो है that is leakage of question paper और आंसर की और part thereof and colluding in such leakage. कोई भी इस प्रकार का लीकेज करना, क्वेश्चन पेपर है, आंसर की है, या फिर इस प्रकार के लीकेज में सहायता करना, राइट, उसमें पार्ट बनना। Number 2 is accessing और taking possession of question paper और an OMR response sheet without authority. Question paper या फिर ओएमआर शीट जो होती है तो अथॉरिटी के बिना इनको एक्सेस कर लेना। Number 3 is tampering with answer sheets including optical mark recognition response sheet. OMR sheets जो है तो उसमें छेड़खानी करना, टेम्परिंग करना, इसको भी चीटिंग ही माना जाएगा। Number 4 is providing solution to one और more questions by an unauthorized person during a public examination, right? Directly or indirectly assisting the candidate. फिर tampering with any document necessary for shortlisting of candidates or finalizing the merit or rank of a candidate. ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट सरकार ने सोच रहा है। देखिए, गुजरात में ऐसा हुआ था, जो पुलिस सब इंस्पेक्टर की एग्जामिनेशन होती है तो पीएसआई की एग्जामिनेशन फिनिश होगी और गुजरात में गांधीनगर के पास कराई ट्रेनिंग सेंटर है जहां पर पीएसआई की ट्रेनिंग होती है। तो ट्रेनिंग सेंटर में से एक बंदा मिला, वो वहां पर पहुंच भी गया, ट्रेनिंग भी ले रहा है, सबको यही लग रहा है कि ये भाई एग्जामिनेशन में पास होकर आया है। तो इतना बड़ा सेटिंग जो है वो आई थिंक लास्ट ईयर या 2022 या 23 में ये एक बहुत बड़ा इश्यू जो है वो बना था, गुजरात में बना था। तो ऐसा भी कि कई बार क्या होता है कि शॉर्ट लिस्टिंग का जो है एग्जामिनेशन नहीं दी है, लेकिन फाइनली जो शॉर्ट मीन्स जो लिस्ट आता है ना, तो उसमें अपना नाम ऐड करवा दिया, ट्रेनिंग में अपना नाम ऐड करवा दिया, तो इस प्रकार की चीजें भी इसमें ऐड की गई है। Tampering with the computer network और कंप्यूटर रिसोर्स और कंप्यूटर सिस्टम, कंप्यूटर सिस्टम ये जो पीसी है या फिर जो इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम है तो उसके साथ टेम्परिंग करना, फेक वेबसाइट्स क्रिएट करना और फेक एग्जामिनेशन जो है कंडक्ट करना, फेक एडमिट कार्ड्स और ऑफर लेटर्स जो हैं ये कंडक्ट करना। बहुत सारे लोगों के साथ चीटिंग होती है। उनको कहा जाता है कि भाई आपका सिलेक्शन जो है वो डेप्यूटी सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस में हो सकता है, आपको 15 लाख रुपए पे करने पड़ेंगे, 25 लाख रुपए पे करने पड़ेंगे, और इस प्रकार के बहुत सारे केसेस जो है वो भी हमें सुनने को मिलते हैं। आई एम श्योर आप में से ज्यादातर लोग जो है वो कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के साथ जुड़े हुए हैं, तो यू नो के you hear about these things, isn't it. अब दोस्तों ये जो बिल है Public Examinations Bill जो है, इसका एक शॉर्ट नाम है Public Examination Bill. तो Public Examinations जो है, कौन कौन सी ऐसी एग्जाम्स हैं जिनको हम पब्लिक एग्जामिनेशन या फिर पब्लिक एग्जाम की कैटेगरी में लिख सकते हैं, गिन सकते हैं। तो यहां पर स्पेसिफिकली सेक्शन 2 इसका सब सेक्शन के है, तो इसमें पब्लिक एग्जामिनेशन जो है उसको डिफाइन किया गया है। और वैसे एक शेड्यूल लिस्ट है, तो इसमें 5 एग्जामिनेशन अथॉरिटीज और उनके द्वारा जो एग्जामिनेशंस ली जाती हैं तो इनको ये बिल कवर करेगा। तो ऑफकोर्स इसमें सबसे ऊपर हमें देखने को मिलता है जो लिस्ट है, इसमें ऐसा नहीं है कि ये एग्जामिनेशन सबसे ऊपर या फिर नीचे, लेकिन लिस्ट की बात कर रहा हूं। तो UPSC, Union Service Public Commission, तो एज यू नो के सिविल सर्विसेज, आईएएस, आईपीएस की एग्जामिनेशन, राइट, आईएफएस की एग्जामिनेशन, फिर combined defence services examination, combined medical service examination, engineering services examination और बहुत सारी दूसरी एग्जामिनेशन जो हैं वो UPSC के द्वारा कंडक्ट की जाती हैं। फिर SSC, of course, right, SSC जो है वो ग्रुप सी नॉन टेक्निकल और group B non gazette jobs जो सेंट्रल गवर्नमेंट की रहती है, राइट, सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब्स के लिए रिक्रूटमेंट करने का काम जो है वो कौन करता है, SSC, इस बोर्ड के द्वारा किया जाता है, इस कमीशन के द्वारा किया जाता है। Then we have of course RRBs, तो रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड्स जो ग्रुप सी और डी के स्टाफ की इंडियन रेलवेज में रिक्रूटमेंट का काम करती है। Then we have IBPS, again nationalised banks और रीजनल रूरल बैंक्स जो हैं तो इनमें हायरिंग का काम जो है वो आईबीपीएस के द्वारा किया जाता है। And then we have NTA, that is National Testing Agency, तो इसमें JEE Main, NEET UG, UGC NET और CUET और दूसरी ऐसी एग्जामिनेशन जो है वो NTA के द्वारा कंडक्ट की जाती है। तो ये सारी जो बॉडीज हैं इनको कवर किया गया है। इसके अलावा स्पेसिफिकली ये भी बात बताई गई है कि जो मिनिस्ट्रीज हैं, जो डिपार्टमेंट्स हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के और उनके साथ जुड़े हुए अटैच्ड या फिर सबॉर्डिनेट ऑफिसर्स जो हैं उनके द्वारा जो रिक्रूटमेंट ऑफ स्टाफ किया जाता है तो उसको भी इसके रूल्स के तहत कवर किया जाएगा। और इसके साथ साथ सेंट्रल गवर्नमेंट जब चाहे तब एक नोटिफिकेशन के माध्यम से नई अथॉरिटीज को इसमें ऐड कर सकता है। ठीक है, अब रही बात पनिशमेंट की। दोस्तों पनिशमेंट जो है इसकी काफी सीवियर रखी गई है और सीवियर होनी ही चाहिए। सेक्शन 9 जो है इस बिल का वो कहता है कि सारे offences, right, the bill states that not one or two, all offences shall be number 1 cognizable, number 2 non bailable and number 3 non compoundable. ये तीन चीजें जो जानते हैं ना उनको पता चल गया होगा कि ये काफी स्ट्रिक्ट रूल्स एंड रेगुलेशंस जो है वो सरकार ने बनाए हैं।
कॉग्निजेबल का मतलब यहाँ पर यह होता है कि आपको अरेस्ट करने के लिए कोई ऐसे स्पेसिफिक वारंट की जरूरत नहीं है। फिर नॉन बेलेबल का मतलब यह है कि आपको बेल मिलना जो है it is not your right, इसमें मजिस्ट्रेट तय करेंगे कि आपको बेल मिलनी चाहिए या नहीं मिलनी चाहिए, you know, तो ऑटोमेटिक जो बेल मिल जाती है ना, ये चीज आपको नहीं मिलेगी, तो चीजें और ज्यादा सीवियर हो जाती है। और रही बात नॉन कंपाउंडेबल ऑफेंस की, तो एक ऐसा ऑफेंस है जिसमें जो जिसने कंप्लेन की है, कंप्लेनेंट है और जो एक्यूज है, फॉर एग्जाम्पल मेरे और आपके बीच में हाथापाई हो गई, राइट। अब आपने मेरे पर केस किया और कहा कि भाई इसने मुझे दो लाफे मारे हैं, और फिर हम कॉम्प्रोमाइज कर लेते हैं, तो आप केस वापस खींच लेते हो कि भाई मुझे कुछ नहीं करना। आपने कंप्लेन की थी लेकिन फिर आपने कहा कि भाई मुझे केस नहीं करना है, चलो छोड़ो इस बात को। पुलिस भी कहेंगे चलो ये अच्छा डिसीजन है, छोड़ो ये सारी बातों को और हैंडशेक कर लो और घर चले जाओ। तो ये चीज़ जो है ये कंपाउंडेबल ऑफेंस में हो सकती है, लेकिन नॉन कंपाउंडेबल में ऐसा होता है कि भाई कंप्लेनेंट कहे कि भाई नहीं मुझे कंप्लेंट नहीं करनी है, ऐसा नहीं चलेगा। एक बार केस दाखिल हो गया means you have to run the case, इसकी प्रॉपर ट्रायल चलेगी। तो ये सारी चीज़ें, ये तीन पॉइंट्स जिन्होंने समझ लिया उनको पता चल गया कि ये एक बहुत ही सीवियर लॉ जो है वो सरकार ने बनाया है और ऐसा ही सीवियर लॉ बनाने की आवश्यकता भी थी। तीन से लेकर पांच सालों तक सजा है और जो फाइन है ये अप टू टेन लाख रुपीस जा सकता है। और अगर किसी ने फाइन पे नहीं किया, सजा और फाइन दोनों है, तो लेट्स से कि अगर किसी को पांच साल की सजा हुई और जो फाइन है लेट्स से दस लाख का फाइन है, आपने दस लाख का फाइन पे नहीं किया, तो जो भारतीय न्याय संहिता ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री जो है ना, तो उसका जो सेक्शन टेन सब सेक्शन वन है उसके तहत अगर आप फाइन पे नहीं करते तो आपको एडिशनल जेल जो है वो काटनी पड़ेगी। फिर सबसे, फिर एक सेक्शन टेन सब सेक्शन टू है, वो कहता है कि जो service providers है ना उनको एक करोड़ का फाइन जो है वो हो सकता है और इसी के साथ दूसरी पेनल्टीज भी लगाई जा सकती हैं। And then we have harsh punishment for organised paper leaks. Organised crime का मतलब ये होता है कि होता है ना कि ग्रुप में मिलकर इस प्रकार का क्राइम करते हैं, बार बार इस प्रकार की चीजों में एंगेज होते कुछ लोग, तो ऐसा जो एक बड़ा ग्रुप मिलकर कॉन्स्पिरेसी, कोई एक जगह पर ऑफिसर हैं फिर उसके साथ जुड़े हुए कुछ लोग हैं, राइट, तो मल्टीपल लोग अगर इसमें शामिल हैं तो इनको ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के तहत देखा जाएगा। और इसकी सजा आप देखिए, term not less than five years, कम से कम पांच साल की सजा, और ये सजा जो है वो दस साल की हो सकती है। और इसमें जो फाइन है which shall not be less than एक करोड़ रुपए, तो इतना बड़ा फाइन जो है वो सरकार ने ऐड किया, which is a very good thing. अब प्रश्न ये उठता है ऑफकोर्स कि वाई, एक वाई तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है दोस्तों, राइट, कि वी ऑल नो कि अलग अलग जगहों पर हमारे देश के अलग अलग राज्यों में ये पेपर लीक जो है वो होते रहते हैं। अब देखिए इंडियन एक्सप्रेस के द्वारा एक स्टडी कंडक्ट की गई और उनको पता चला कि अड़तालीस ऐसे इंस्टेंसेस हुए हैं जहां पर पेपर लीक्स हुए, सोलह राज्यों के साथ जुड़ा हुआ यह डेटा है और पिछले लगभग आप समझ लीजिए पांच सालों के अंदर इस प्रकार के बहुत सारे केसेस हमें देखने को मिले हैं। और इसकी वजह से ऑन एन एवरेज आप समझ लीजिए वन पॉइंट फाइव वन करोड़, डेढ़ करोड़ जितने हमारे जो यंगस्टर्स हैं वो प्रभावित हुए हैं और वन पॉइंट टू लाख, एक लाख बीस हजार जितनी जो जॉब्स हैं, पोस्ट्स हैं, उनके लिए अप्लाई करने वाले हमारे इतने सारे यंगस्टर्स जो हैं उनका भविष्य जो है वो मीन्स हिलडुल जाता है, बिगड़ जाता है। आप इतने, इतनी मेहनत की, तैयारी की, राइट, लोग उस समय पर बिजनेस कर रहे हैं, कोई दूसरी जॉब ज्वाइन कर लेता है, लेकिन आप साहस दिखाते हैं कि नहीं भाई मैं एक दो साल के लिए तैयारी करूंगा। आप एग्जामिनेशन देते हो और पेपर लीक हो जाता है, आपके दो साल जो है वो बर्बाद हो जाएंगे। ऊपर से एग्जामिनेशन बॉडी के द्वारा बताया नहीं जाता कि कब नेक्स्ट एग्जामिनेशन ली जाएगी, उसमें पॉलिटिक्स चलता रहता है, तो दो तीन साल इसमें निकल जाते हैं। तो जो एक प्राइम एज होती है जहां पर करियर सेट कर लेना एज क्विकली एज पॉसिबल अच्छा रहता है, तो ये सिर्फ एक दो लोगों की बात नहीं है, जस्ट इमेजिन डेढ़ करोड़ जितने हमारे यंगस्टर्स के साथ जब ऐसा होता है तो पूरे देश की कितनी बड़ी नुकसानी हो रही है ये समझिए। The statement of objects and reasons of the bill, जो एक ऐसा statement of objects and reasons जो है वो लिखा जाता है कि भाई कौन कौन से ऐसे रीजंस हैं कि ये बिल जो है उसकी रिक्वायरमेंट है। तो हमारे देश में कोई ऐसा स्पेसिफिक लॉ नहीं था जो इस प्रकार की चीजों को डेडिकेटेड तरीके से इस प्रकार की चीजों को हैंडल करें, राइट। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो भी एक बहुत ही अच्छा लॉ सरकार लेकर आई है। और इसी के साथ सरकार ने ये भी मीन्स बेसिकली ये ड्राफ्ट जो है तो उसमें ये स्टेटमेंट भी है कि यंगस्टर्स को रीएश्योर करने के लिए भी ये बिल जो है वो क्रिएट किया गया है कि ऐसी सिस्टम सरकार क्रिएट करना चाहती है जिसमें जो यंगस्टर्स हैं तो उनके सिंसियर और जेन्युइन एफर्ट्स जो हैं उनका उनको रिवॉर्ड भी मिले और उनका भविष्य जो है उसको सुरक्षित रखा जाए। एंड डियर फ्रेंड्स, ये जो बिल है ना it's going to act as a model draft, जो दूसरे राज्य हैं तो उनके लिए भी एक मॉडल ड्राफ्ट के तौर पर यह बिल काम करेगा। फिर जो अलग-अलग राज्य हैं वो अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसमें कस्टमाइजेशन जो है वो थोड़ा बहुत कर सकते हैं, right. So that's basically everything in today's discussion dear friends. Dear friends, I have created a course, इसका नाम है लिमिटलेस लीडरशिप। जीवन में चैलेंजेस आते रहेंगे और हमारे चैलेंजेस जो जीवन के चैलेंजेस हैं उनको हैंडल करने के लिए वी नीड लीडरशिप। दूसरी एक चीज, सपनों को हासिल करने के लिए भी लीडरशिप की रिक्वायरमेंट। इनफैक्ट सपने देखने के लिए जो विजन है ना उसके लिए भी लीडरशिप की रिक्वायरमेंट। जब आप लीडरशिप को समझेंगे यू विल रियलाइज कि हमारे जीवन की सारी अलग-अलग ब्रांचेस जो हैं उसके साथ जुड़ी हुई कोई एक ऐसी चीज, कोई ऐसी आप समझ लीजिए कि ऐसी बैटरी कि उस बैटरी के बिना आपका फोन जो है या फिर आप फोन इज लाइक योर जीवन, राइट, तो वो नहीं चल सकता। तो leadership is like a battery in a phone. इसके साथ जुड़ी हुई सारी डिटेल्स आपको Study Glows पर मिल जाएगी। ये पूरा कोर्स Study Glows के मोबाइल ऐप पर अवेलेबल है and you can get in touch with me via all these social media handles. इसके साथ डियर फ्रेंड्स, क्यूरियसली एजुकेशन नाम की यूट्यूब चैनल है, इसको भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। So I will see you soon with some more interesting videos. Till then enjoy your studies, God bless you all, best wishes for your examination and for your preparation, right. जय हिंद।